नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों, आज हम लोग डेली Current Affairs में चर्चा करेंगे 23 फरवरी 2021 के विभिन्न समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षा CHSL, combined graduate level, Delhi police, CPO SI, Bihar SI, UP SI, Rajasthan police, Madhya Pradesh police and other state services exam, इन सभी परीक्षाओं के लिए यह लाभदायक सिद्ध होगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं आज के राष्ट्रीय मामलों में। पहली खबर है, health minister Harshvardhan launches mission Indradhanush 3.0। दोस्तों, केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन ने देश भर में टीकाकरण कवरेज का विस्तार करने के लिए 19 फरवरी 2021 को गहन मिशन इंद्रधनुष, जिसे इंटेंसिव मिशन इंद्रधनुष 3.0 कहा है, तो उसका शुभारंभ किया है। तो इस तरह से I am आई 3.0 का फोकस किस पर रहेगा? उन बच्चों और गर्भवती महिलाओं पर होगा जिन्होंने कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान अपने टीके की खुराक को लिया था। तो यानी कह सकते हैं कि यह 3.0 है, इसमें दो राउंड होंगे जिसमें प्रत्येक 15 दिन होंगे, जिसमें से प्रत्येक में 15 दिन होंगे। पहला दौर 22 फरवरी 2021 से शुरू होगा और दूसरा दौर 22 मार्च 2021 से शुरू होगा। तो इस तरह से टीकाकरण अभियान देश के 28 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पूर्व चिन्हित 250 जिलों और शहरी क्षेत्रों में संचालित किया जाएगा। तो इस तरह से बच्चे और गर्भवती महिलाओं को जैसे कि इसमें, हाँ, इससे इस टीकाकरण के माध्यम से उनको बचाया जा सके। और मिशन इंद्रधनुष यह योजना 2014 में देश के सभी नागरिकों को सस्ती और सुलभ स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने के लिए शुरू की गई थी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसका उद्देश्य है कि 2 वर्ष से कम उम्र के सभी बच्चों और साथ ही सभी गर्भवती महिलाओं को 8 टीके से बचाव योग्य बीमारियों के खिलाफ टीकाकरण करना है, जिसमें diphtheria, whooping cough, tetanus, poliomyelitis, तपेदिक, खसरा, मेनिंजाइटिस और हेपेटाइटिस बी। तो यह टीके हैं, इन टीकों के माध्यम से इन लोगों को बचाया जा सके, यानी इन टीकों के माध्यम से सुरक्षित किया जा सके। आने वाले दिनों में कोई ऐसी बीमारी ना पकड़े बच्चों को जिससे कि उनको परेशानी हो। तो यह महत्वाकांक्षी परियोजना है सरकार की, तो इसे याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, prime minister Narendra Modi inaugurate oil and gas project and engineering college in Assam. दोस्तों, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 22 फरवरी 2021 को असम में हैं और राज्य में विभिन्न विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास कर रहे हैं। तो उन्होंने यात्रा के दौरान पीएम ने राष्ट्र को समर्पित और निम्नलिखित परियोजनाओं की आधारशिला, जिसमें से I N D M A X unit at Indian Oil Bongaigaon refinery है दोस्तों, याद रखना इंडियन ऑयल की है ये बोंगाईगांव रिफाइनरी, इसका यूनिट का नाम है I N D M A X, ये ध्यान रखेंगे। और दोस्तों डिब्रूगढ़, ये भी महत्वपूर्ण है ऑयल इंडिया लिमिटेड के माध्यमिक टैंक फार्म 490 करोड़ रुपए इसके लिए आवंटित। माकुम तिनसुकिया में भी गैस कंप्रेसर और इसी तरह से धेमाजी इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना के लिए 45 करोड़ रुपए। और सुआलकुची, याद रखना सुआलकुची, यहाँ पर ध्यान रखें इंजीनियरिंग कॉलेज, तो इसको सुआलकुची कर लीजिएगा। तो सुआलकुची इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए आधारशिला भी रखी। तो इस तरह से विभिन्न प्रकार की योजनाओं का इसके लिए जो है इन्होंने आधारशिला रखी। तो इस तरह से प्रधानमंत्री ने और असम को आत्मनिर्भर बनाने के लिए उन्होंने ढेर सारी योजनाओं और परियोजनाओं की शुरुआत भी की। तो इस तरह यह महत्वपूर्ण है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, DRDO conduct two successful launches of V L S R S A M missile, यानी इसका फुल फॉर्म क्या है? Vertical launch short range surface to air missile के दो सफल प्रक्षेपण किए गए। यानी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन जिसे डीआरडीओ कहा जाता है, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में है। 1958 में इसकी स्थापना हुई थी। तो दोस्तों यह कहाँ से इसको लॉन्च किया गया? तो उड़ीसा के तट से इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज चांदीपुर, सुना होगा यहाँ पर, तो ये उड़ीसा है, यहाँ पर ध्यान रखेंगे। तो यहाँ से लॉन्च किया गया और V L S R S A M स्वदेशी रूप से डीआरडीओ द्वारा भारतीय नौसेना के लिए डिजाइन और विकसित किया गया है। दोस्तों V L S R S A M का लक्ष्य है कि समुद्र स्कीमिंग लक्ष्यों सहित नजदीकी सीमाओं पर विभिन्न हवाई खतरों को बेअसर करना, और यह जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। इसकी मारक क्षमता करीब 40 किलोमीटर तक है। यह मिसाइल अपने चारों दिशाओं में 360 डिग्री के लक्ष्य से यह किसी भी दिशा में आने वाले ड्रोन मिसाइल या लड़ाकू विमान को मार गिराने में पूरी तरह से सक्षम है। तो यह काफ़ी महत्वपूर्ण है, इससे हमारी रक्षा पंक्ति मजबूत होगी और ख़ासकर पड़ोसी राष्ट्रों जैसे इधर चीन है और इधर पाकिस्तान, तो इस यह जो है इस हमारे सफल प्रक्षेपण से, सफल अभियान से काफ़ी सख्ते में आएंगे और इस तरह से हमारी रक्षा पंक्ति काफ़ी मजबूत होगी। और डीआरडीओ की स्थापना 1958 में, हेडक्वार्टर इसका डीआरडीओ भवन नई दिल्ली में है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। China support India hosting BRICS summit this year. BRICS मतलब समझते हैं ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। दोस्तों इसके बारे में पहले ये खबर जान लेते हैं। तो चीन ने इस साल भारत द्वारा ब्रिक्स सम्मेलन की मेजबानी का समर्थन किया है। चीन ने कहा है कि वह पांच उभरती अर्थव्यवस्थाओं के संगठन ब्रिक्स में सहयोग को मजबूत करने के लिए नई दिल्ली के साथ मिलकर काम करेगा। इसमें ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका के संगठन ब्रिक्स की अध्यक्षता करेंगे। तो इस तरह से विदेश मंत्री एस जयशंकर ने 19 फरवरी को नई दिल्ली स्थित सुषमा स्वराज भवन इस ब्रिक्स सचिवालय में भारत का ब्रिक्स 2021 वेबसाइट की शुरुआत भी की। और इस साल ब्रिक्स की अध्यक्षता भारत द्वारा संभालने को लेकर पूछे गए सवाल पर चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा कि नई दिल्ली की मेजबानी में शिखर सम्मेलन आयोजित कराने का वह समर्थन करेगा, यानी बीजिंग समर्थन करेगा। और भारत 2021 में होने वाले तेरहवें, ये भी ध्यान रखना ये कौन सा है, तेरहवां, जैसे पहला 2009 में एकाटेरिनबर्ग में हुआ था, कहाँ, रूस में। और दोस्तों यह एक तरह से देखा जाए तो तीसरी बार ऐसा होगा कि भारत होस्टिंग कर रहा है। इससे पहले 2012 में किया हुआ है और 2016 में भी ब्रिक्स देशों के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कर चुका है। इस तरह से आप देख सकते हैं कि नवंबर 2020 को रूस की मेजबानी में आयोजित किया गया था बारहवां शिखर सम्मेलन, वो भी क्या था, कोरोना की वजह से आभासी में रूप में किया गया था और हमारे देश के प्रधानमंत्री ने भी इसमें भागीदारी की थी। और बारहवें ब्रिक्स सम्मेलन का जो थीम था, वैश्विक स्थिरता, साझा सुरक्षा और नवाचारी वृद्धि, यानी इसको क्या कहेंगे, global stability, shared security and innovative growth. दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा जान लीजिए कि ब्राजील, रूस, भारत और चीन पर आधारित संक्षिप्त, जिसे ब्रिक कहेंगे, यस बाद में जुड़ा, का प्रस्ताव वर्ष 2001 में गोल्डमैन सैक्स के जेम ओ नील द्वारा किया गया था। उनका कहना था कि आने वाले 2050 तक यह बड़ी अर्थव्यवस्थाएं होंगी और समूह का औपचारिक गठन 2006 में न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र महासभा के दौरान हुई ब्रिक विदेश मंत्रियों की पहली बैठक में हुआ। इसके बाद 2009 में येकाटेरिनबर्ग में पहला ब्रिक सम्मेलन हुआ था दोस्तों, यह ध्यान रखेंगे। और इस तरह से 2014 के ब्रिक्स सम्मेलन में 100 अरब डॉलर की शुरुआत अधिकृत पूंजी के साथ नए विकास बैंक की स्थापना का निर्णय लिया गया था। और दोस्तों ब्रिक्स बैंक का मुख्यालय शंघाई चीन में है। ब्रिक्स बैंक के महासचिव केवी कामत, इससे पहले अध्यक्ष वही हुआ करते थे, ये भी ध्यान रखें। ब्रिक्स बैंक के अध्यक्ष मार्कस ट्रायोजा हैं, प्रेडा तायोजा, ये कहाँ के हैं, ब्राजील के हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। दोस्तों भारत के अनिल किशोर को इसका उपाध्यक्ष बनाया गया है न्यू डेवलपमेंट बैंक का। तो ब्रिक्स संगठन एक तरह से कह सकते हैं कि बड़ी अर्थव्यवस्थाओं का यह देश है और एक साथ मिलके कार्य कर रहे हैं। इसमें न्यू डेवलपमेंट बैंक और यह सारी चीज़ों की इसमें चर्चा की गई है। तो यह काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये ध्यान रखेंगे। और सान्या शहर में, जैसे कि इसमें चीन में भी हो चुका है सम्मेलन 2011 में, 2009 में एकाटेरिनबर्ग में हुआ था, फिर दक्षिण अफ्रीका को इस समूह में शामिल किया गया बाद में 2010 में, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो इस तरह से 2010 में ब्राजीलिया में हुआ था दूसरा, तीसरा जो है कहाँ हुआ था, चीन में हुआ था, फिर चौथा हमारे भारत में हुआ था, फिर 2013 को डरबन में हुआ था, फिर फोर्टेलेजा में दो हज़ार जो है चौदह में हुआ था, फिर उफा में रूस में हुआ था। तो इस तरह से यह तेरहवां ब्रिक्स सम्मेलन होगा जो भारत में होगा, यह ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं Saudi Arabia ministry of defence announce women can join arm force. दोस्तों सऊदी अरब जो कि एक कट्टर कहा जाता है कि काफ़ी वहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशन था महिलाओं के लिए, लेकिन एक नए कह सकते हैं कि निर्णय के आधार पर यानी विजन 2030, वहाँ के जो प्रिंस हैं सलमान ने सत्ता में आते ही विजन 230 के तहत महिलाओं को बहुत सारी व्यवस्थाएं दे रहे हैं। ऐसा नहीं है अभी जैसे इन्होंने डिफेंस में दिया, इससे पहले उन्होंने तीन और मतलब कई अधिकार दे चुके हैं महिलाओं को। 2018 में उनका पहला कदम उठाया था, उन्होंने कहा था कि 2030 विजन के तहत महिलाओं को वाहन चलाने की उन्होंने अनुमति दी थी। तो इस तरह से सऊदी अरब में 2018 से पहले तक महिलाओं के वाहन चलाने पर प्रतिबंध था। इसी तरह से सऊदी अरब के महिलाओं को जो है अधिकार देने की कड़ी में दूसरा जो महत्वपूर्ण कदम था कि हवाई जहाज उड़ाने की अनुमति दी गई यह। और तीसरा जो महत्वपूर्ण कदम था कि अकेले विदेश यात्रा की भी अनुमति दी गई। फैसले के बाद 21 वर्ष से अधिक आयु की महिलाओं को पासपोर्ट हासिल करने और किसी पुरुष संरक्षण की अनुमति के बिना ही विदेश यात्रा की इजाजत दी गई। तो इस तरह से प्रिंस सलमान लगातार सऊदी अरब में इस तरह से महिलाओं को या महिला सशक्तिकरण के लिए कह सकते हैं नित नए प्रयोग कर रहे हैं। तो इस तरह से आज यहाँ पर बात की जा रही है कि अरब ने सेना के तीनों ही अंगों जैसे एयरफोर्स, नेवी, मेडिकल सेवा, रॉयल स्ट्रेटेजिक मिसाइल फोर्स में महिलाओं के शामिल होने की अनुमति दे दी है। तो सऊदी अरब के महिलाओं की अनुमति देने का कहा जा रहा है ये बड़ा कदम है, ऐतिहासिक कदम है। सऊदी रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि अब महिलाएं सेना में शामिल होने के लिए अप्लाई कर सकती हैं, जिसमें सैनिक, लॉन्स नायक, नायक, सर्जन, स्टाफ सर्जन के पद के लिए अप्लाई कर सकती हैं। तो इस तरह से क्राउन प्रिंस सऊदी महिलाओं को विभिन्न क्षेत्रों में आगे बढ़ने के लिए सुधारों को अंजाम दे रहे हैं। अब थोड़ा सा यहाँ मानचित्र में देख लेते हैं कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर देख रहे हैं, यहाँ से गुजर रही है और इसके जो ऊपर अगर बात किया जाए, यहाँ इधर लाल सागर है, इधर फारस की खाड़ी है, इधर हिंद महासागर भी है, लेकिन यह देश हैं यमन और ओमान। इधर आबू यहाँ यूनाइटेड अरब अमीरात भी स्पर्श करता है। यहीं पर इसके देख सकते हैं कि पूरब में है दोहा, बहरीन है, इसकी राजधानी मनामा है, दोहा की कतर है, ऊपर कुवैत है, इसकी राजधानी कुवैत सिटी है। तो इस तरह से इराक भी स्पर्श करता है। तो सऊदी अरब यहाँ पर जो डेजर्ट है अल नफद, याद रखना रूबल खाली और अल नफद डेजर्ट है, ये भी ध्यान रखना। और इस तरह से सऊदी अरब तेल के प्रमुख भंडारों में से एक है। यहीं पर जेद्दा है, मक्का है, मदीना है, ये सब महत्वपूर्ण शहर हैं, तो ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं विभिन्न राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व में। Mehbooba Mufti re elected PDP president. दोस्तों पीडीपी जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री, इवन कह सकते हैं कि जब राज्य था तो यानी अंतिम मुख्यमंत्री भी यही महबूबा मुफ्ती ही हैं। तो पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती को सोमवार को तीन साल के लिए सर्वसम्मति से फिर से पीडीपी का अध्यक्ष चुना गया है। तो वरिष्ठ नेता अब्दुल रहमान वीरी पार्टी निर्वाचन बोर्ड के अध्यक्ष थे, उन्होंने इनके नाम की घोषणा की। तो इस तरह से मुफ्ती मोहम्मद सईद ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के क्षेत्रीय विकल्प के तौर पर पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन 1998 में किया था, यह ध्यान रखेंगे। और महबूबा मुफ्ती एक भारतीय राजनीतिक तथा जम्मू कश्मीर की तेरहवीं और ये कह सकते हैं अंतिम मुख्यमंत्री भी ये कह सकती हैं, और एक महिला के रूप में राज्य की प्रथम मुख्यमंत्री हैं। और महबूबा मुफ्ती से पूर्व 1980 में सैयदा अनवरा तैमूर यानी भारतीय राज्य यानी भारत की पहली मुस्लिम महिला जो थी वह मुख्यमंत्री बनी थी असम की, याद रखिएगा। तो इस प्रकार वे देश के किसी राज्य की दूसरी मुस्लिम मुख्यमंत्री हैं, महिला मुख्यमंत्री, और वर्तमान में वे अनंतनाग से लोकसभा सांसद भी हैं। तो ये भी ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण बिंदु है। यानी पहली महिला मुख्यमंत्री जो मुस्लिम मुख्यमंत्री कौन थी, तो सैयदा अनवरा तैमूर, और यह दूसरी है जम्मू कश्मीर की पहली। अब जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश हो गया है, तो अब जो है इसके बाद जो कोई बनेगा मुख्यमंत्री तो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर का प्रथम मुख्यमंत्री कहलाएगा, यह ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचारों में। Bitcoin prices fluctuated after tweet of Elon Musk. इनका नाम तो सुना होगा, अक्सर चर्चा में रहते हैं। भारत में भी उन्होंने अपनी कंपनी को लॉन्च कर दिया है। तो इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली कंपनी टेस्ला स्पेस एक्स के मुख्य कार्यकारी अधिकारी एलन मस्क के एक ट्वीट से बिटकॉइन की कीमत में भारी गिरावट आई है। मस्क ने ट्वीट किया कि बिटकॉइन की कीमत कुछ ज़्यादा ही तेजी से बढ़ रही है। उनके इस ट्वीट के कुछ ही घंटों बाद न्यूयॉर्क में बिटकॉइन की कीमत एट थाउजेंड डॉलर की गिरावट के साथ फिफ्टी थाउजेंड डॉलर के नीचे आ गई और भारतीय मुद्रा के हिसाब से अगर देखा जाए तो 36 लाख रुपए। हालांकि बाद में इसमें कुछ सुधार हुआ और यह फिफ्टी टू थाउजेंड डॉलर के ऊपर पहुंच गई, यानी भारतीय रुपए के हिसाब से सैंतीस लाख रुपए। तो यह जो है था, यह घटना हुई। और दोस्तों वैसे भी इस समय बिटकॉइन काफ़ी चर्चा में है। दरअसल एलन मस्क की घोषणा से बिटकॉइन की कीमत उच्चतम स्तर पर पहुंच गई थी। टेस्ला ने यह घोषणा की थी कि उसने क्रिप्टो करेंसी में 1.5 अरब डॉलर का निवेश किया है। तो इस घोषणा के बाद बिटकॉइन की कीमत में 15% की तेजी आई। तो करीब साल भर पहले बिटकॉइन की एक इकाई की कीमत टेन थाउजेंड डॉलर थी और दोस्तों 2020 में इसकी कीमत 4 गुना बढ़ी है। तो इस तरह से इस बड़ी कंपनी के समर्थन से, चूंकि इस समय विवादास्पद हो गई है क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन का समर्थन करने वाली सबसे बड़ी कंपनी टेस्ला हो गई है, यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। और क्रिप्टो करेंसी के बारे में पहले भी बता चुका हूं, याद रखना क्रिप्टो करेंसी एक ऐसी करेंसी है, इसे आभासी मुद्रा भी कहते हैं, जिसे हम देख नहीं सकते। आसान शब्दों में कहें तो यह डिजिटल रुपया कह सकते हैं। तो इसका कोई बैंक जारी नहीं करती, इसे जारी करने वाले ही इसे कंट्रोल करते हैं और इसका इस्तेमाल डिजिटल दुनिया में ही होता है। ये पहले इसके बारे में बहुत चर्चा किया हूं। अब बढ़ते हैं दोस्तों पुस्तकें और पुरस्कारों में वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू। तो वर्तमान में वाइस प्रेसिडेंट जो हैं एम वेंकैया नायडू ने 18 फरवरी 2021।
को एक पुस्तक मावेरिक मसीहा जारी की है। दोस्तों, पुस्तक आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एन टी रामाराव की राजनीतिक जीवनी है और दोस्तों इसका लेखन वरिष्ठ पत्रकार रमेश कंडुला ने किया है, यह ध्यान रखेंगे। तो इस तरह से अभिनेता नेता एक ऐसी घटना थी जिसने सिनेमा और राजनीति में शानदार योगदान दिया था। तो एन टी रामाराव अभिनेता भी रहे हैं और बाद में पॉलिटिक्स में भी आ गए। तो इस तरह से इस पुस्तक का नाम याद रखिएगा। अब बढ़ते हैं जो महत्वपूर्ण है, Indian women boxer get 5 gold in Montenegro youth boxing tournament. दोस्तों भारत ने मॉन्टेनेग्रो यूथ बॉक्सिंग टूर्नामेंट में अपना परचम लहराया। तो बेबी रोजी साना चानू ने 51 किलो वर्ग में और अरुंधति चौधरी ने 69 किलो वर्ग में 2 और स्वर्ण पदक जीते। इससे भारतीय महिला मुक्केबाज टीम मॉन्टेनेग्रो के बुधवा में चल रहे 30वें एड्रियाटिक पर्ल टूर्नामेंट में कुल 5 स्वर्ण पदक के साथ शीर्ष पर रही। लकी राणा 64 किग्रा को रजत पदक मिला। भारतीय महिला टीम ने कुल 10 पदक, जिसमें 5 स्वर्ण यानी 5 गोल्ड, 3 जो है silver and 2 bronze medal के साथ शीर्ष स्थान पर रहा। उज्बेकिस्तान 2 स्वर्ण पदक जीतकर दूसरे पे, जबकि 1 स्वर्ण पदक जीतने वाली चेक गणराज्य तीसरे स्थान पर रहा। तो दोस्तों इसमें जो है भारतीय महिला मुक्केबाजों में अल्फिया पठान 81 केजी, विनका 60 केजी, टी साना माचा चानू 75 केजी ने भी स्वर्ण पदक जीते। तो विनका को टूर्नामेंट में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए टूर्नामेंट की सर्वश्रेष्ठ महिला मुक्केबाज का भी पुरस्कार मिला। और पुरुष वर्ग में 2 पदक के साथ भारत की 19 सदस्यीय टीम ने अपने अभियान का अंत 12 पदक से ओवरऑल दूसरे स्थान के साथ किया। तो ओवरऑल तालिका में उज्बेकिस्तान पुरुषों में शीर्ष, जबकि यूक्रेन तीसरे स्थान पर रहा और भारत दूसरे। तो यह महत्वपूर्ण है, इसे ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों latest talk about some important fact में। जैसा कि मैं राज्यों के बारे में आपको बता रहा हूं, राज्यों की सीरीज, तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट के लगभग सभी राज्य हो गए, अब असम राज्य है। तो इसके जो है महत्वपूर्ण, इसकी राजधानी दोस्तों दिसपुर है, सबसे बड़ा शहर गुवाहाटी है, यहीं पर जो है हाई कोर्ट भी है। इसकी जनसंख्या 3 करोड़ से अधिक है, इसका जनसंख्या घनत्व 397 पर स्क्वायर किलोमीटर है, क्षेत्रफल 78,438 स्क्वायर किलोमीटर है। इसमें 33 जिले हैं। 33वां जिला जो बना है माजुली द्वीप, जो कि विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है और भारत का पहला नदी द्वीप जिला है, रिवर आइलैंड डिस्ट्रिक्ट बना है। और दोस्तों इसका गठन 15 अगस्त 1947 को हुआ था। राजभाषा असमिया है, बंगला भी है, लेकिन मेन जो है यहाँ पर असमिया की बात की जा रही है, तो ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। और यहाँ पर इस जो राजकीय पशु है एक सींग वाला गैंडा, वन हॉर्न राइनोसर्स, जो कि कहाँ काजीरंगा नेशनल पार्क पाया जाता है। और राजकीय पक्षी है व्हाइट विंग डक, ये भी ध्यान रखेंगे दोस्तों। और राजकीय पुष्प है फॉक्स टेल ऑर्चिड और राजकीय वृक्ष है होलोंग।
और यहाँ के गवर्नर जगदीश मुखी, मुख्यमंत्री सर्वानंद सोनोवाल और असम के प्रथम मुख्यमंत्री गोपीनाथ बारदोलाई थे, याद रखना। और यहाँ पे यूनिकैमरल है, एक सदनी व्यवस्था है, विधानसभा की सीटें 126 हैं, राज्यसभा की 7 हैं, लोकसभा की 14 हैं और गुवाहाटी है इसका उच्च न्यायालय। तो दोस्तों यहाँ थोड़ा सा मानचित्र में आइए देख लेते हैं। इसे कह सकते हैं कि पूरब का द्वार कह सकते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं पश्चिम बंगाल को स्पर्श कर रहा है, इधर तो कर ही रहा है। फिर राज्यों की पहले बात कर लेते हैं तो मेघालय को, यह है एक ऐसा राज्य है जो सेवन सिस्टर यानी सभी राज्यों को स्पर्श करता है। देखिए मणिपुर को भी कर रहा है, मिजोरम को भी कर रहा है, त्रिपुरा को भी कर रहा है और इधर नागालैंड को भी कर रहा है, अरुणाचल प्रदेश को। तो कितने हो गए? One two three four five six and West Bengal seven, तो 7 राज्यों को कर रहा है। और इधर आप देख रहे हैं ना भूटान को भी कर रहा है, इधर बांग्लादेश को भी कर रहा है स्पर्श। तो इस तरह से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को भी स्पर्श करता है और ये भी है। तो यह ध्यान रखेंगे, इस तरह से भी प्रश्न बन जाते हैं। तो इसमें कुछ फैक्ट और हैं। तो असम को पूर्वोत्तर का प्रवेश द्वार कहते हैं। पुरातन कथाओं में इसे प्राग्ज्योतिषा तथा कामरूप की राजधानी के रूप में जाना जाता है, जिसकी राजधानी प्राग ज्योतिषपुरा थी, जो गुवाहाटी में है अथवा इसके नज़दीक स्थित थी। और इसकी पूर्वी सीमा पे बता ही दिया, नागालैंड, मणिपुर और म्यांमार हैं। पश्चिम में पश्चिम बंगाल, उत्तर में भूटान और अरुणाचल प्रदेश, दक्षिण में मेघालय, बांग्लादेश, त्रिपुरा और मिजोरम है। दोस्तों राज्य का 63% कार्यबल कृषि और संबंधित गतिविधियों में संलग्न है, यानी कुल फसल क्षेत्र के 79% से अधिक क्षेत्र का उपयोग खाद्य फसलों के उत्पादन के लिए किया जाता है। और यहाँ की चावल प्रमुख फसल है। जैसे पश्चिम बंगाल है, तीनों प्रकार की फसलें उगाता है, अमन, ओस और बोरो। उसी तरह जो है असम भी उगाता है। और यहाँ का जूट, चाय, यानी भारत का कह सकते हैं 75% चाय का उत्पादन असम ही करता है। कपास, तिलहन, गन्ना, आलू, फल और रेशम में मूंगा, जैसे रेशम की चारों प्रजातियां पाई जाती हैं ना, मूंगा, टसर, एरी, हाँ, तो ये याद रखना। तो यह यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण है मूंगा रेशम, विश्व का सबसे बड़ा उत्पादक है सुनहरे रंग के मूंगा रेशम, ये भी ध्यान रखेंगे दोस्तों। यहाँ की जो रिफाइनरी है, दिगबोई, नूनमती, बोंगई गांव, माकुम, लकवा, ये सब पेट्रोलियम रिफाइनरीज हैं, यह ध्यान रखना। सबसे पहले पेट्रोलियम यहाँ खोजा गया था। और यहाँ के जो त्यौहार हैं उनकी भी थोड़ी सी सुन लीजिए। तो यहाँ के त्यौहार, असम में मनाए जाने वाले त्यौहार जो हैं, बिहू जनवरी में, रोंगाली यानी बोहग बिहू अप्रैल में, कोंगाली अथवा कति बिहू मई में, पूरे असम में सभी जाति पंथ और धर्म के लोगों द्वारा मनाया जाता है। अन्य त्योहारों में है बैसागु, जो कि अप्रैल के मध्य में बोडो कछारी लोगों द्वारा मनाया जाता है। इसी तरह से आली आई लिंगांग मिशिंग जनजाति के द्वारा मनाया जाता है फरवरी मार्च में। इसी तरह बाइखो है, रोंकर है, कार्बी लोगों को द्वारा मनाया जाता है अप्रैल में। रजनी गबरा है, बोहिगियो बिशु है, दे तो इस तरह से अंबुबाशी मेला बहुत फेमस है, इसको याद रखिएगा। अंबुबाशी ये एग्जाम में आ चुका है, तो अंबुबाशी मेला ध्यान रखेंगे। कामाख्या मंदिर का सर्वाधिक महत्वपूर्ण त्यौहार प्रतिवर्ष जून के मध्य में मनाया जाता है। यह सरलताओं की प्रथा है जिसे तांत्रिक रीतियों से मनाया जाता है। और एक जोन बिल मेला है जो कि गुवाहाटी के पास जोगी रोड के जोन बिल में प्रतिवर्ष सर्दियों के दौरान आयोजित किए जाने वाला यह शानदार मेला है। इसके साथ साथ जन्माष्टमी, दुर्गा पूजा, दिवाली, ईद, मुहर्रम यह सब मनाया जाता है। और दोस्तों यहाँ के राष्ट्रीय उद्यान याद रखेंगे, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो एक सींग वाला गैंडा के लिए, मानस राष्ट्रीय उद्यान जो कि बाघ क्षेत्र भी है और भव्य उद्यानों में से एक है और विश्व धरोहर स्थल में भी है, नामेरी राष्ट्रीय उद्यान जो कि अरुणाचल प्रदेश और असम की सीमा पर है, ओरांग जिसे राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं, तो यह पांच राष्ट्रीय उद्यान हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं जैसे पॉबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य याद रखना, लाओखोवा वन्यजीव अभ्यारण्य, चक्रशिला वन्यजीव अभ्यारण्य, बोर नदी वन्यजीव अभ्यारण्य, गरम पानी वन्यजीव अभ्यारण्य, पानी दीहिंग पक्षी अभ्यारण्य है, बोर्डो आईबाम बिलमुख अभ्यारण्य लखीमपुर धेमाजी में है, दीपोर बिल ये भी ध्यान रखना, यह जो है रामसर साइड भी है, तो यह महत्वपूर्ण है दोस्तों, इन्हें ध्यान रखना। तो इस तरह से यह आज हमने असम के बारे में बताया। अब बढ़ते हैं दोस्तों आज के आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं और आज उत्तर देने वालों में हैं सौरभ चौधरी, बहात यूनिस, नीतू गौतम, शिवाजी गारे, मुस्कान हारून शेख, अजय सिंह, सरबर्था बनर्जी, जेफ बेजोस, शुभम रघुवंशी। इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। आज कम लोगों ने उत्तर दिया, क्या कारण रहा? आप लोग ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देने का प्रयास करें। दोस्तों आज पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, which mission has been launched by the Union Health and Family Welfare Minister for expanding immunization coverage across the country. दोस्तों सेहत नाम से है या I am आई इसको कहते हैं, इंद्रधनुष मिशन, मतलब इंटेंसिफाइड, इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 3.0 या बाल कल्याण या कृष्णा, इन्हीं में से आपको बताना है। सेकंड क्वेश्चन है, बोंगई गांव रिफाइनरी कहाँ स्थित है? बिहार, उड़ीसा, असम या केरल। नेक्स्ट है, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1957, 58, 59 या 55। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला ब्रिक्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? येकाटेरिनबर्ग, मास्को, सेंट पीटर्सबर्ग या लेनिनग्राड, रूस में हुआ था, याद रखना। अब बढ़ते हैं, किस देश ने हाल ही में महिलाओं को सेना के तीनों विंगों में शामिल होने की अनुमति दी है? ओमान, सऊदी अरब, ईरान या अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक मावरिक मसीहा किसकी जीवनी है? N T Rama Rao, N Chandrababu Naidu, Neelam Sanjiva Reddy या PV Narasimha Rao. Next question है, who became the first Muslim women chief minister of India? Bharat की पहली मुस्लिम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी थी? महबूबा मुफ्ती, सैयदा अनवरा तैमूर या अरुणा आसफ अली या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of Elon Musk automobile company जो कि इलेक्ट्रिक कार बनाती है? तो एलन मस्क की ऑटोमोबाइल कंपनी का क्या नाम है? टेस्ला, हुंडई, टोयोटा या फोर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेबी रोजी साना चानू और अरुंधति चौधरी किस खेल से संबंधित हैं? कुश्ती, मुक्केबाजी, हॉकी या क्रिकेट। और दोस्तों अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान असम में नहीं है? विच नेशनल पार्क यानी which of the following national parks in not in Assam? Kaziranga, Manas, Nameri या दुधवा। तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर शीघ्र दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज की भी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगेगी और दोस्तों अच्छी लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।